ये है Ladakh और यहाँ जाने का सपना तो सबका होता है, पर इस सपने को सच कर पाना इतना आसान नहीं है। ऐसा इसलिए क्योंकि Ladakh एक रिमोट प्लेस है और यहाँ पर टेम्परेचर -60 डिग्री तक कम हो जाता है। जी हाँ, -6060। लेकिन फिक्र नॉट, क्योंकि हम आपको इस वीडियो में हर वो चीज़ बताएंगे जो आपके इस Ladakh के सफ़र को आसान कर देगी।
जैसे कि how to reach Ladakh, like यहाँ के वेरियस रूट और हर रूट के pros and cons, required permits and documents, कुछ एसेंशियल चीज़ें जो इस ट्रिप पे आपको कैरी करनी चाहिए, places to visit, mobile network कौन सा काम करेगा यहाँ, दूसरे स्टेट की व्हीकल Ladakh में चलाने का procedure, available food options and where to stay. अगर हमने कुछ मिस कर दिया हो तो आप कमेंट करके से पूछ सकते हैं। हमने लास्ट कुछ मंथ्स में थाउजेंड्स ऑफ ट्रैवल क्वेश्चंस के टाइमली रिप्लाईज दिए हैं। और हमारे सब्सक्राइबर्स को पता होगा कि आजकल हम एक ट्रैवल क्विज प्ले कर रहे हैं जिसमें हमारा लास्ट क्वेश्चन था कि इंडिया में चीता कहाँ मिलेंगे। अगर आपको इसका आंसर पता है तो वीडियो पॉज करके अभी अपना आंसर कमेंट करिए और इसका सही जवाब हम आपको इस वीडियो के एंड में देंगे। और हाँ दोस्तों, काल करे सो आज कर, आज करे सो अब। ट्रैवल फन रिपीट सब्सक्राइब नहीं किया? अरे तो सब्सक्राइब करेगा कब? और इसी के साथ welcome back to the channel Travel Fun Repeat and let's start with how to reach Ladakh. Ladakh पहुंचने के दो रूट्स हैं, जिसमें से इजियर रूट है वाया जम्मू श्रीनगर हाईवे। चलिए इसको मैप में देखते हैं। इस रूट में आपको मेजर सिटीज पड़ेंगी चंडीगढ़, जम्मू, श्रीनगर, कारगिल और फाइनली लेह। आपको रास्ते में जोजिला पास मिलेगा, जहां से अमरनाथ मंदिर सिर्फ 5 से 10 किलोमीटर दूर है। श्रीनगर से लेह के इस रूट को नेशनल हाईवे 1 कहते हैं और यहीं पर कारगिल वॉर हुई थी। आपको रास्ते में टाइगर हिल और कारगिल वॉर मेमोरियल भी मिलेंगे, जो कि कारगिल वॉर में शहीद हुए हमारे वीर सैनिकों की याद में बना है। ये मेमोरियल सुबह 7 बजे से शाम 7 बजे तक खुलता है ऑन ऑल डेज।
ये रूट ईजियर रूट इसलिए है क्योंकि आपको लेह तक पहुंचने के लिए कोई परमिट नहीं चाहिए होगा एंड रोड कंडीशन भी ठीक है इस रूट पर। अब आते हैं दूसरे रूट पर और ये रहा उसका मैप। दूसरा रूट आपको मनाली, केलोंग, स्पीति वैली और सरचू से होते हुए लेह तक लेकर जाता है। इस रूट से अगर आप जाते हैं तो आपको परमिट लेना पड़ता है, जिसको आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं या फिर मनाली में डिप्टी कमिश्नर के ऑफिस से ले सकते हैं। इस परमिट का नाम है बियॉन्ड रोहतांग परमिट। इस रूट से जुड़ी तीन इंपॉर्टेंट बातें हैं। पहली ये कि परमिट्स are very limited, इसलिए अच्छा रहेगा कि आप ऑनलाइन अप्लाई कर लें। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि this route is closed on Tuesdays. और तीसरी इंपॉर्टेंट बात ये कि केलोंग के बाद आपको अगला पेट्रोल पंप सीधा 365 किलोमीटर बाद लेह में ही मिलेगा, इसीलिए आप इस तरह से पेट्रोल कैंस कैरी जरूर करें लेह पहुंचने के लिए। इन तीनों बातों का आप खास ख्याल रखें फॉर अ स्मूथ ट्रिप। अब आप में से शायद कुछ लोग ये सोच रहे होंगे कि इस रूट से क्यों जाएं, फिर परमिट भी लो और ट्यूसडे को बंद भी, ऊपर से पेट्रोल का भी problem. But the scenic beauty on this route is mind blowing. ये रूट बहुत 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 ही ज़्यादा सुंदर है, जो बता पाना मुश्किल है। वो जब आप जाएंगे देखेंगे तभी समझेंगे कि क्यों लोग उस रूट से इतने सब होने के बावजूद जाते हैं। तो ये था अबाउट how to reach. जब आप लेह पहुंच जाएंगे उसके बाद आप चाहे रेंटेड व्हीकल से पहुंचे हो या फिर फ्लाइट से, लोकल घूमने साइट सीइंग के लिए आप लेह के बाहर से रेंटेड कोई भी व्हीकल लेह में यूज नहीं कर सकते। अगर आप अपनी प्राइवेट व्हीकल से लेह गए हैं जो कि आपके या आपके किसी फैमिली मेंबर के नाम पर है तब तो ठीक, नहीं तो आपको लेह से ही व्हीकल रेंट पर लेना पड़ेगा लोकल साइट सीइंग के लिए। आइए जानते हैं प्लेसेस टू विजिट। आप लेह को ही अपना बेस बनाकर Ladakh को एक्सप्लोर करें। पहले दिन जब आप लेह पहुंच गए उसके बाद आराम से एक दो दिन रिलैक्स करते हुए लोकल साइट सीइंग करें, जिसमें कि आप घूम सकते हैं लेह पैलेस, शांति स्तूपा, मैग्नेटिक हिल जा सकते हैं और शॉपिंग भी कर सकते हैं आप लेह में। उसके बाद अगले दिन आप जा सकते हैं डिस्किट, हुंडर और नुब्रा वैली, जो कि लेह से अराउंड 110 किलोमीटर दूर हैं। रास्ते में आपको मिलेगा खरदुंगला पास, जो कि वर्ल्ड्स हाईएस्ट रोड है।
ये एरिया एक एक्सट्रीमली कोल्ड डेजर्ट है, यानी कि बर्फीला रेगिस्तान। हर डेजर्ट की तरह यहाँ पर भी आपको कैमल मिलेंगे। इन Ladakh के कैमल्स की एक खास बात है कि इनके डबल हम्प होता है और इस तरह के कैमल्स आपको इंडिया में सिर्फ यहीं पर मिलते हैं। एक दिन डिस्किट में स्टे करने के बाद आप pangong lake जा सकते हैं, जो कि डिस्किट से करीब 160 किलोमीटर दूर है। अच्छा होगा कि अगर आप pangong में कॉटेजेस पहले से ही बुक करके जाएं, क्योंकि यहाँ पर पीक सीजन में रूम्स बहुत कॉस्टली हो जाते हैं और इतनी ब्यूटीफुल जगह जाकर आप अपना टाइम होटल ढूंढने में डेफिनेटली वेस्ट नहीं करना चाहेंगे। और एज पर are experience आप अपनी इस ट्रिप के लिए कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें कैरी करना मत भूलिएगा, जैसे कि एक सनस्क्रीन, दूसरा है कि लाइट स्नैक्स जैसे हल्के फुल्के बिस्किट्स, नमकीन्स, ये सब अपने साथ रखे रहें। और एक बहुत ज़रूरी चीज़ है जो कि रेनकोट है आपका, पता नहीं कब बारिश होने लग जाए और आपने जो स्वेटर सब कुछ पहना है वो एक बार भीग गया तो बहुत ज़्यादा ठंड लगती है, इसलिए raincoat is a must. Mobile network की बात करें तो क्योंकि this is a remote area, इसलिए यहाँ पे नेटवर्क का प्रॉब्लम रहता है एंड सिर्फ मेजर टूरिस्ट प्लेसेस पे ही नेटवर्क मिलेगा, वो भी मोस्टली BSNL का। अगर हो सके तो आप एक BSNL का सिम लेकर जाएं। अगर आप कहीं पर फंस गए हैं तो नियरेस्ट आर्मी स्टेशन जाकर आप उनसे रिक्वेस्ट करके सैटेलाइट फ़ोन का यूज़ भी कर सकते हैं। और एक बात, Ladakh में आर्मी जो है हमारी, वो लोकल्स या टूरिस्ट्स कोई भी हो, सभी को बहुत हेल्प करती है अगर कोई भी छोटी बड़ी प्रॉब्लम हो जाए तो। तो दोस्तों, क्योंकि लेह का रास्ता बाय रोड जाने के लिए काफ़ी लंबा पड़ता है, आप रुकते रुकते जा सकते हैं। कहाँ कहाँ आप रुक सकते हैं, स्टे कर सकते हैं। अगर श्रीनगर रूट से जा रहे हैं तो आप उधमपुर में या फिर सोनमर्ग में स्टे करते हुए लेह पहुंच जाइए। मनाली रूट से जाते वक्त आप मनाली में ही एक दिन स्टे करते हुए, केलोंग, सरचू, इन जगहों पे स्टे करते हुए आप लेह पहुंच जाइए। एक बार आप लेह पहुंच गए फिर तो आपके पास बहुत सारी चॉइसेस हो जाएंगी होटल्स के लिए, आप कहीं भी स्टे कर सकते हैं। उसके बाद जब आप डिस्किट घूमने जाते हैं, वहाँ पे as per our experience best है कि अगर आप होम स्टे बुक करें। उसके बाद आप जब pangong जाएंगे तो to avoid last minute price hikes और पीक सीजन की प्राइस हाइक्स, आप कॉटेजेस प्री बुक करके जाइए।
तो इतनी सारी बातें हमने आपको बताई Ladakh जाने की, कहाँ स्टे करें, डॉक्यूमेंट्स की। अब बात हो जाए पेट पूजा की। आप Ladakh गए और वहाँ की लद्दाखी रोटी नहीं खाई तो आपने कुछ तो ज़रूर मिस कर दिया है, ये समझिए। तो आप लद्दाखी रोटी ज़रूर ट्राई करें, लोकल जितना हो सके वहाँ की क्विजीन्स ज़रूर ट्राई करें। बाकी हर हिल स्टेशन की तरह यहाँ भी आपको जगह जगह पर साइट सीइंग जहाँ भी करते हैं हर जगह आपको मैगी और चाय, ये दो चीज़ तो मिलेंगी ही मिलेंगी, और छोटे मोटे स्नैक्स आपको सभी जगहों पर वहाँ पे मिलेंगे। So friends, this was all about Ladakh. I hope आपको हमारी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। लाइक ज़रूर करें वीडियो को, कमेंट करके क्वेश्चंस पूछें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें and don't forget to subscribe us. Viewers कृपया ध्यान दें, ट्रैवल फन रिपीट को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, जिससे आप चैनल की कोई भी वीडियो मिस ना करें।